Nagpur शहर का एक प्रमुख आकर्षण deekshabhoomi उस स्थान पर स्थित है जहां भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने 14 अगस्त 1956 को बौद्ध धर्म अपना लिया था। और यह एक ऐतिहासिक और शुभ दिन था क्योंकि 60,000 लोगों ने डॉक्टर को अनुसरण किया हुआ था। परंतु क्या आप जानना चाहते हो कि डॉक्टर आम्बेडकर ने बौद्ध धर्म क्यों अपनाया होगा, इसके पीछे की हिस्ट्री क्या रही होगी? तो चलो इस बारे में थोड़ा विस्तृत जानते हैं। नागपुर में स्थित deekshabhoomi एक प्रमुख बौद्ध तीर्थ स्थल है और भारत में सामाजिक और राजनीतिक क्रांति का प्रतीक है। 1920 के दशक में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर द्वारा नागपुर को इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी के मुख्यालय के रूप में चुना गया था और उनका मुख्य उद्देश्य भारत में दलितों और अन्य हाशिए पर रहने वाले समुदाय से संबंधित मुद्दों का संबोधन करना था। इससे आम्बेडकर की लोकप्रियता में वृद्धि हुई और वह जल्दी ही इस समुदाय की आवाज बन गए। इसी समय के दौरान आम्बेडकर ने भारतीय समाज में व्यापक जातिगत भेदभाव और सामाजिक असमानता के दूर करने के साधन के रूप में बौद्ध धर्म में परिवर्तित होने के महत्व पर जोर देना शुरू किया। डॉक्टर आम्बेडकर का मानना था कि बौद्ध धर्म उन सभी लोगों को समानता और न्याय की भावना प्रदान करेगा जो इसे अपनाएगा। 1935 में आम्बेडकर ने श्रीलंका का दौरा किया और वहां बौद्ध धर्म की शिक्षाओं से बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने महसूस किया कि बौद्ध धर्म उनके सामाजिक समानता के विचारों के अनुरूप है और उन्होंने स्वयं इसे अपनाने का निर्णय लिया। इसके परिणाम स्वरूप 1956 में deekshabhoomi में ऐतिहासिक रूपांतरण समारोह हुआ, जहां डॉक्टर आम्बेडकर ने अपने अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म अपनाया था और उनके बाद बड़े पैमाने में लोगों ने बौद्ध धर्म अपनाया। नागपुर में deekshabhoomi सिर्फ एक धार्मिक स्थल नहीं है, बल्कि भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और सामाजिक न्याय और समानता की निरंतर खोज का प्रतीक है और यह डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल यात्रियों के लिए एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल भी है। यहाँ पे अंदर एक बड़ा मेडिटेशन हॉल है जहाँ पे हम मेडिटेशन भी कर सकते हैं और नियमित प्रार्थना सत्र भी होते हैं और सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होते हैं यहाँ पे। और अंदर भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा के साथ डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर म्यूजियम भी है और यहाँ पे एक ऐतिहासिक बोधि वृक्ष भी है जो काफी पुराना है। आशा करते हैं कि आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.